नमस्कार, CBFS टीटन में जो 37 नंबर मैच, SSE और ALP के बीच में खिला जाएगा, इसको हम डिटेल के साथ कबर करेंगे, पिच रिपोर्ट, प्लेयर स्टैर्स और बनाएंगे दोस्तों आपके लिए एक वेनिंग टीम, तो वेन्यू सार्जा क्रिक स्टेडियम युए एक का हो तो उस ध्यान में रखते हुए एक डबल सैडर टीम क्रेट के जएगा, रिजन फॉर्म पर आते हैं, तो भाई, SSE ने अब तक पांच खेला है, दो विनिंग की है, तीन लॉस हुआ है, तो ये सेम स्टैर्स आपको देखन को मिलेगा, ALP का, ये भी पांच खेल चुकी है, बट इसका भी दो विनिंग हुआ है, और टीन मुकाबला, ALP की टीम भी लॉस कर चुकी है, मतलब भाई, दोनों टीमें आपको एक जैसी नजर आएंगे, ठीक है, तो अभी टीम बनाने से पहले प्लेयर स्टैर्स की बात करते हैं, तांकि आप खुद से ही एक अच्छी खा आते हैं, तो मौकाद देश सकते हैं, तो जहां से भाई, अगर शाहिल का बात करें, तुझे 9 डाउन राट जा रहे हैं, बट विकर्ट के पीसे आपको डेफिनली प्रोफिट देंगे, तो अगर दोनों को कंपेर करें, तो शोहल एमद एक अच्छा विकल्प होगा, क्यू बट बॉलिंग कभी को बार एक्स्टा में कर लेते हैं, तो विकर्ट टेकर बन तकते हैं आपके लिए, जिए आपके लिए ट्राइबल प्रोफिए होगे, अगर आप जियल के लिए जाएंगे, तो वहाँ पर सल्मार रंदावा एक अच्छा विकल्प होगा, आपके लिए एसल है, तो एड में आप इनकी जगब पर बाई, कामर शेंट को रख सकते हैं, क्योंकि जे ओपनिंग करने आएंगे, ठीक है, साथ में विकर्ट के पीसे जाएंगे, गलब्स पहने होगे, तो विजए एक भी अच्छा विकल्प है, पच्यास 1927, कच्छी पारी खेल चुक अब्दुल, खालिक, तो उसे दोनों इपॉर्टेंट है जाएंगे, ठीक है, अब्दुल रहेंगे, उसाम आएंगे, तीनों काफी पॉर्टेंट हैं, ठीक है, इनके बाद गाईज, आपको कामर देखने को मिलेंगे, थोड़े से रिस्की हैं, बट ओपनिंग कर सकते हैं, तो अगर आप जियल के लिए एक बैलेंस टीन क्रेट करेंगे, ट्राइ कर लेज़ेगा, श्रमार रंदावा, फोर डान आ रहे हैं, और इपॉर्टेंट प्लेयर हैं, आपको बल्ले और बॉलिंग दोनों से फ्रॉफित देश सकते हैं, ठीक है, और उपर की बात करें, तो अगर हामिद को आप लेना चाहते हैं, तो वेल एंड है ने, अगर आप उमर शा को लेंगे, तो भी चल जाएगा, ठीक है, तो इपॉर्टेंट प्लेयर दोनों हैं, बड़ दोनों को अगर करके खेलना चाहते हैं, तो उमर शाहिक अच्छा विकल्प होगा, यान से ठीक है तो अभी बात करते हैं, दोस्तो और अंडर में, जनेत शम्षदीने का अच्छा विकल्प है आपके पास, क्योंकि लगतार विकर टेकर बन रहे हैं, ठीक है, और ज़्यादा तर मकाबलों में अच्छी खासी बल्ले बाजी भी कर लेते हैं, जैसे कि हमने सेकंड लास्ट मे खेलने आ रहे हैं, तो बल्ले बाजी भी शांदार करेंगे, यह दोनों जहां से काफी पॉर्टेंट हैं, ठीक है, कमरान जहां उतने सेफ नहीं हैं, खाला कि कभी कबार विक्रे निकाल देते हैं, बर थोड़े से रिस्की रहे हैं, और थोड़े से रिस्की रहेंगे, और उजर्मान का बात करें, तुझे बॉलिंग नहीं करें, बैटिंग करते हैं, आपको थ्री टॉन जरूर मिलेंगे, तो मुझे नहीं लगतक कि अकेले बैटिंग के लिए नहीं लगाना एक समिधारी का काम होगा आपके लिए, तो इन्हें आप ड्रॉब कर सकते हैं, जहां स और उंडर में भाई दो प्लियरी काफी जादा पॉर्टेंट है जो कि मैंने ऊपर लिखें एक तो शम्शुदिन है इसके बाद आप मौहमद श्कालन को रख सकते हैं ठीक है जो दोनों काफी पॉर्टेंट बनेंगे आपके लिए और बॉलिंगा कि अगर आप लगाना चाहत अगर अच्छा नहीं खेल पाते हैं तो आपको रैंक करने का मौका मिल जाएगा नूर अब तक असफल होए हैं विकर लेने में ठीक है केसी मैच में विकर नहीं आ रहा है हाला कि पांच चारी नहीं खेल चुके हैं लास्ट में और कॉम्प्रीट ओबर करने के बाद भी इन अगर बालिंग करेंगे तो विकर टेकर हो सकते हैं ठीक है बट बीच में दो इनिंग में बालिंग करने का मौका नहीं मिला था तो ये थोड़े से रिस्की हैं गाईज अगर आप हैट-to-head में जादा इनवेस्ट करकर खेल रहे हैं ठीक है दस जार बारा हजार का लीग खे अगर बालिंग करेंगे तो आप पर फॉलो कर सकते हैं अभी आप मुझे लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्ट बोक्स में मिल जाएगा इसके लिए गाइज आपको लाइक का टार्गेट भी कुम्प्लिट करना है अच 100 प्लस का लाइक का टार्गेट है जल्दी से कॉम्लि इमरान को अगर ते नीचे खेलने जाएंगे तो मैं इनको ड्रॉब करते हुए शोहेल एमद को ले लूँगा जो की थोड़ा सा उपर भी खेल सकते हैं और बड़ी बात है वो विकर्ट के पीसे जाएंगे इमरान विकर्ट के पीसे जाने के कम चांस रहेंगे क्योंकि इस ट्रीम के लिए जो SSE के लिए जो विकर्ट कीपिंग करते हैं वो भाई उशेन करते हैं कभी कवा ठीक है तो जे चीज़ आप माइंड में लेकर चलेगा इनके बाद भाई बैटर्स काफी जादा उशेन को लेके चला हूँ उमर शा को रखा है और एहमद को रखा है सेफ एस के लिए ठीक है और अंडर सेक्षन में आफदर रुजाक उपनिंग करेंगे तो इस पोटेंट है जान से जढ़ा जो प्लेर इपोर्टन एपोर्टन एहां और सेम सुदिन से दोनों इपोर्टन हैं और मैं थी बादी बास नजर आएंगे तो बॉलिंग शरand चेक्षन में बहुत सारे प्लेर हैं जिनका रिस्च करेगा कि वो बॉलिंग करेंगे या नहीं करेंगे ठीक है तो जहां से इन से बैटर है कि आप अपने और उन डर इस्यक्षन में जाफा कर सकते हैं या बैटर्स जादा लगा सकते हैं तो उजे आपका डिसीजन होगा एक अच्छा डिसीजन माना जाएगा अगर आप जादा बैटर्स ट्राइ करेंगे जाए बॉलिंग के ठीक है तो अगर लाइना में दोस्तो आप चेंज नहीं किये जाते तो इसी पडिक टीम के साथ हम खेलेंगे आज का मकाबला और अगर चेंजर्स होंगे तो फाइनल टीम आपको टेलीगरा पर मिल जाएगा डेफिनलि अगर एक बात और गाईज अगर आप जियल के लिए रिसकी टीम क्रेट कर रहे हैं तो उसमें कैप एंसी ऑप्शन के लिए बाई मैं बहतर बोलूगा कि हुशेन काफी अच्छे है एक तो आप अपटर में खेलने आते हैं उपनिंग करते हैं बागी विकर के पी नई प्रिक्शन के साथ